नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। सुबह दौड़ने से पहले खाइए नींबू और चना, फिर होंगे चमत्कारी फायदे। दोस्तों, सुबह सैर करने से और दौड़ने से शरीर ऊर्जावान तथा फिट बना रहता है। दौड़ को सबसे अच्छा व्यायाम माना गया है, क्योंकि इससे शरीर के सभी अंगों का व्यायाम हो जाता है। फिर भी दौड़ने के बाद कुछ समय तक व्यायाम करना चाहिए। व्यायाम करने से मांसपेशियां मजबूत बनती हैं और शरीर के सारे थकान मिट जाते हैं। सुबह की एक घंटे की सैर आपको अनेक रोगों से दूर रखती है। सुबह दौड़ने से मोटापे की समस्या ठीक होती है। कब्ज, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, आंखों की समस्या, मानसिक तनाव और दिल से संबंधित रोग समाप्त हो जाते हैं। अगर सुबह दौड़ने से पहले कुछ फायदेमंद चीज खाते हैं तो उसका फायदा दुगना हो जाता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं दौड़ने से पहले क्या-क्या चीजें हम खा सकते हैं। चना। सुबह उठकर दौड़ने से पहले 50 ग्राम अंकुरित चना खाना चाहिए। अगर अंकुरित चना नहीं है तो 50 ग्राम सूखा चना को रात को सोने से पहले किसी बर्तन में रखकर पानी में डालकर भिगो दें। अगर सुबह दौड़ने से पहले अंकुरित चना या भीगे चना खाते हैं तो यह हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। इससे शरीर को ऊर्जा मिलती है और दौड़ने के दौरान कम थकान महसूस होती है। अगर भीगे चने के साथ गुड़ खाया जाए तो इसका फायदा और अधिक बढ़ जाता है। भीगा चना और गुड़ खाने से कब्ज, शारीरिक कमजोरी जैसी कई बीमारियां दूर होती हैं। दूसरा, नींबू पानी। दौड़ते वक्त शरीर से खूब पसीना बहता है और बहुत ही जल्द गला सूखने लगता है। इस स्थिति में हमें बार-बार पानी पीना पड़ता है। अगर दौड़ने से पहले एक गिलास नींबू पानी पिए तो डिहाइड्रेशन यानी शरीर में पानी की कमी होने की समस्या नहीं होगी। इसके अलावा पाचन तंत्र मजबूत बनता है और बवासीर बीमारी से निजात पाया जा सकता है। सुबह नींबू पानी पीकर दौड़ने से हल्की बुखार, सिर दर्द और आंखों से संबंधित समस्याओं से छुटकारा मिलता है। इसके साथ-साथ नींबू में एंटीसेप्टिक गुण होने के कारण चेहरे के दाग धब्बे और त्वचा संबंधी परेशानियों से भी यह निजात दिलाता है। दोस्तों, इस तरह जब भी सुबह दौड़ने जाएं तो भीगी चना और फिर नींबू पानी अवश्य पी लें। और अगर आपको घास हो तो नंगे पैर उस पर जरूर चलें। ऐसा करने से आपको बहुत सारे शारीरिक लाभ प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।